ये है सर्केडियन rhythm साइकिल, इसको बोलते हैं सर्केडियन rhythm साइकिल। नाम सुना है आप लोगों ने? इसको बोलते हैं BODY CLOCK, इसको बोलते हैं 24 hrs Day cycle, इसको बोलते हैं स्लीप नाइट साइकिल, इसको बोलते हैं बायोलॉजिकल साइकिल। यस दोस्तों, आपने देखा है दोस्तों, चिड़िया रात भर सोती है अपने घोंसले में, जैसे ही सवेरा होता है घोंसला छोड़ के बाहर निकलती है। क्या करने बाहर निकलती है? सक्रिय होती है, एक्टिव होती है, उड़ती है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है। किस लिए जाती है? खाना लाने के लिए जाती है, आहार का प्रबंध करने के लिए जाती है अपने बच्चों को। और सब कुछ करके अपने घोंसले में वो वापस कब आती है? जब सनसेट होने को होता है। तो सनसेट के पहले ही वो अपने घर में वापस आ जाती है। जैसे ही सनराइज होता है घोंसले से निकलती है, बाहर जाती है, घूमती है, फिरती है, खाना इकट्ठा करती है अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए, और फिर जैसे ही सनसेट होने को आता है, सनसेट के पहले ही वो अपने फैमिली के साथ आ जाती है, अपने घोंसले में आ जाती है। क्या है ये दोस्तों? ये CIRCADIAN CYCLE को, ये सर्केडियन rhythm को, ये प्रकृति के rhythm को, ये कुदरत के नियम को पशु पक्षी जीव जंतु पेड़ पौधे सब समझते हैं। Sunset sunrise, sunset sunrise, sunset sunrise, इसी में वो अपना सारा कार्य निपटा लेते हैं। लेकिन ये मनुष्य नाम का जो प्राणी है, यही सर्केडियन rhythm को तोड़ता है, यही प्रकृति से कोसों दूर हो गया है, प्रकृति को अपना शत्रु बना लिया है, जबकि वो है मित्र, लेकिन अपने कर्म से, अपने लाइफस्टाइल से उसने उसको शत्रु बना लिया। हमारा सर्केडियन rhythm डिस्टर्ब हो जाता है दोस्तों। हम सर्केडियन rhythm के अलाइनमेंट में हमारी बॉडी नहीं आ पाती है और इसीलिए हम बीमार हो जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जिसने सर्केडियन rhythm साइकिल को फॉलो किया वो असाध्य बीमारियों को साध्य कर लेगा, असंभव को संभव कर लेगा, वो हमेशा स्वस्थ रहेगा, वो हमेशा disease free, drug free, doctor free जिंदगी जिएगा। और जो सर्केडियन साइकिल को डिस्टर्ब कर देगा वो जिंदगी भर दवाइयाँ खाते रहेगा, जिंदगी भर डॉक्टरों के चंगुल में, जहाँ डॉक्टरों के पास जाता रहेगा, डॉक्टरों पे डिपेंडेंट रहेगा और दवाइयाँ खा खा के, खा खा के अपने, अपने 7 अरब के इस शरीर को, 7 अरब के इस बॉडी पार्ट्स को, सिस्टम को नुकसान पहुंचाते रहेगा, डैमेज करते रहेगा और रोज एक नए कॉम्प्लिकेशन कुछ न कुछ होंगे और एक दिन कभी किडनी फेल हो जाएगी, कभी लीवर फेल हो जाएगा, कभी हार्ट अटैक आ जाएगा, कभी ब्रेन में हेमरेज हो जाएगा, कभी डिप्रेशन में चले जाएँगे और फिर राम नाम सत्य हो जाएगा दोस्तों। सर्केडियन साइकिल फॉलो करोगे हेल्थ मिलेगा, सर्केडियन साइकिल को तोड़ोगे जिंदगी भर के लिए बीमारी मिलेगी, जिंदगी भर के लिए दवाइयां मिलेंगी। राइट दोस्तों? तो मैं चाहता हूं कि आज इस साइकिल को आप समझिए, जानिए, अच्छी तरह से समझिए, जानिए और अब तक अगर इंप्लीमेंट करते नहीं आए हो तो अब इंप्लीमेंट करना शुरू कर दीजिए दोस्तों।
क्या है ये CIRCADIAN CYCLE? ये CIRCADIAN CYCLE 24 घंटे का साइकिल है दोस्तों, 24 आवर BODY CLOCK। जैसे सूर्योदय होता है, सूर्यास्त होता है, ये प्रकृति अपने हिसाब से चलती है। ये हमारा शरीर, हम कहते हैं ना, जो कुछ भी ब्रह्मांड में वही पिंड में है, जो बाहर है वही हमारे भीतर है, जो ब्रह्मांड में, जो यूनिवर्स में, वही हमारे शरीर, उसी से हमारा शरीर बना हुआ है, वही हमारा पिंड स्वरूप है। तो जब ऐसा है तो हमें ब्रह्मांड के अलाइनमेंट में आना ही पड़ेगा, इस बॉडी को उस रूप में ढालना पड़ेगा, इस बॉडी की वो फिजियोलॉजिकल जो क्रियाएँ हैं उसको उसी तरह से संपन्न करनी पड़ेगी जिस तरह से ये प्रकृति कर रही है। अगर हम प्रकृति के विपरीत चलेंगे तो हमारे बॉडी में जो भी काम काज फिजियोलॉजी है वो उल्टा चलेगा, और जब उल्टा चलेगा तो हम बीमार पड़ेंगे, जिंदगी भर बीमारी चलती रहेगी, जिंदगी भर दवाइयाँ चलती रहेगी। मैं ये बात आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सर्केडियन साइकिल को समझिए, प्रकृति के अलाइनमेंट में आइए, CIRCADIAN CYCLE के अलाइनमेंट में आइए, तभी आपकी, आपकी बीमारी, आपका डायबिटीज, आपका ब्लड प्रेशर, आपका डिप्रेशन, आपका इंसोम्निया, आपका कैंसर तक की बीमारियाँ रिवर्स होंगी दोस्तों, ठीक होंगी। ये है CIRCADIAN RHYTHM CYCLE का पावर। मित्रों, 2017 का ये Nobel prize winner, Nobel prize winner medicine है दोस्तों, जो आपको बता रहा हूं मैं। 2017 में इसको नोबेल प्राइज मिला है इस रिसर्च को। इस रिसर्च में यही बताया गया है कि सर्केडियन rhythm के अलाइनमेंट में आ जाइए, आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। सर्केडियन rhythm को तोड़ोगे, उसके विपरीत चलोगे, आप कभी भी बीमारियों से मुक्त नहीं हो पाओगे। राइट दोस्तों? तो आइए जानते हैं सर्केडियन rhythm क्या है। देखिए, midnight to mid day, sunrise to sunset, ये जो है यही है CIRCADIAN CYCLE। ये 24 घंटे का साइकिल है। 24 घंटे में हमारे बॉडी के हर बॉडी पार्ट का, हमारे बॉडी में हर बॉडी पार्ट का BODY CLOCK होता है। वो बॉडी कब काम करती है, कौन सा हार्मोन कब निकलेगा, कौन सा हार्मोन कब कम हो जाएगा बॉडी में, कौन सी क्रिया हमारे बॉडी में होगी, कब हमारा बीपी हाई होगा, कब हमारा बीपी लो होगा, हमारे बॉडी का टेम्परेचर कब क्या रहेगा, ये सारी की हम अलर्ट कब रहेंगे, हम नींद में कब रहेंगे, ये सारी की सारी चीजें ये 24 आवर्स BODY CLOCK में है दोस्तों। जैसे जब हम रात को 12 बजते हैं और हम सोने चले जाते हैं तो लगभग 2 बजे के लगभग आप डीप स्लीप में जाते हो। कितने बजे? 2 बजे के लगभग आप डीप में स्लीप में जाते हो, गहरी नींद में जाते हो। और आज तो लोग क्या कर रहे हैं, दो दो तीन तीन बजे तक मोबाइल में लपटे हुए हैं, दो दो तीन तीन बजे तक मोबाइल में लपटे हुए हैं। तो डीप स्लीप उनको मिलेगी नहीं, डीप स्लीप मिलेगी नहीं तो उनके बॉडी की हीलिंग होगी नहीं, हीलिंग नहीं होगी तो कैंसर जैसी बीमारियाँ, बीपी जैसी बीमारियाँ, शुगर जैसी बीमारियाँ, डिप्रेशन जैसी बीमारियाँ, इंसोम्निया जैसी बीमारियाँ होनी ही होनी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट, इसीलिए आप लोगों को याद होगा जब मैंने स्लीप साइकिल पढ़ाया था, आप लोगों को बताया था, तो ये कहा था कि सोने के 2 घंटे पहले जितने भी स्क्रीन हैं उसको बंद कर दीजिए, फ्लाइट मोड पे रख दीजिए, बेडरूम में मत रखिए, हॉल में रख दीजिए।
राइट दोस्तों, कहा था ना, क्यों कहा था? क्योंकि जब आप सोने के पहले आप कोई भी स्क्रीन का इस्तेमाल करते हो जब, तो क्या होता है, आपके स्क्रीन में से ब्लू लाइट आपके आँखों में जाती है, आपके रेटिना में जाती है। और ब्लू लाइट जब रेटिना में जाती है तो रेटिना से वो संदेश हमारे एस सी एन में जाता है। एस सी एन हाइपोथैलेमस में, हमारे ब्रेन में हाइपोथैलेमस होता है और हाइपोथैलेमस में एक एस सी एन होता है, एस सी एन, राइट। वो ऐसा सिग्नल देता है हमारे बॉडी को, हमारे पूरे बॉडी पार्ट को कि भैया अभी रात नहीं हुई है, अभी तो दिन है, दिन, तुम सो क्यों रहे हो, उठो। जब आप स्क्रीन देखते हो ब्लू लाइट आँखों में जाती है, ब्लू लाइट से हमारे ब्रेन को मैसेज जाता है कि अभी दिन है, अभी जागरण करना है, सोना नहीं है। वो मैसेज हमारे बॉडी के एक एक मसल्स को, एक एक सेल्स को, एक एक बॉडी पार्ट को जाता है। और तब हमारा बॉडी रात है, यद्यपि रात है, लेकिन उसको दिन समझता है और फिर दिन की तरह बिहेव करने लगता है। दोस्तों क्या होता है, कॉर्टिसोल हार्मोन निकलने लगता है, क्योंकि कॉर्टिसोल जो हार्मोन है वो जगाने के लिए है, अलर्टनेस का हार्मोन है, ये जागरण का हार्मोन है। तो जब हमारे बॉडी में मेलाटोनिन निकलना था, मेलाटोनिन निकल रहा था, उस समय हमने स्क्रीन देख लिया, स्क्रीन देख लिया, लाइट अंदर गई, लाइट ने मैसेज दिया कि अभी दिन है, तो मेलाटोनिन जो है वो नीचे होने लगा, डाउन होने लगा, मेलाटोनिन फॉल होने लगा, कम होने लगा। क्या बढ़ने लगा? कॉर्टिसोल, कॉर्टिसोल बढ़ने लगा। नींद नहीं मिली, अब नींद नहीं मिली तो क्या हुआ, हीलिंग खत्म, क्योंकि सारी की सारी हीलिंग बॉडी की हमारी नींद में ही होती है। और जैसे ही ये साइकिल हमने डिस्टर्ब किया, नींद वाला साइकिल, केवल एक स्क्रीन देखने से सारे के सारे आगे के सारे के सारे साइकिल बिगड़ गए। जैसे आप रोड पे चल रहे हो गाड़ी लेके, गाड़ी लेके रोड पे चल रहे हो और आपके कार के आगे कोई कार ने ब्रेक मार दिया, तो आपने क्या किया, आपने भी तुरंत ब्रेक मार दिया, और जैसे ही आपने ब्रेक मारा पीछे की सारी गाड़ियाँ एक दूसरे से टकरा गई। तो उसी तरह से अगर आपने एक साइकिल ब्रेक कर दिया 24 घंटे में, तो सारा का सारा आगे का साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है। और जब सारा का सारा साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगा तो कभी बीपी हाई हो जाएगा, कभी बीपी लो हो जाएगा, कभी शुगर हाई हो जाएगा, कभी शुगर लो हो जाएगा, कभी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, कभी घट जाएगा, कभी गुस्सा आ जाएगा, कभी एकदम लूज पड़ जाओगे, स्लीपी फील करोगे। ये सारी चीजें जो होने लगती है ना, वो इसी की वजह से होती है कि ये सिरकेडियन साइकिल को आपने डिस्टर्ब कर दिया, राइट। अब मैं दो तीन एग्जाम्पल आपको देने जा रहा हूं, इससे आप समझ जाओगे कि ये सिरकेडियन साइकिल है क्या और कैसे इस साइकिल का उपयोग करके हम अपनी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। जितनी भी बीमारियाँ हैं इस साइकिल की गड़बड़ी की वजह से हो रही हैं। तो इस साइकिल को अगर हम ठीक कर देंगे, इस साइकिल को अगर हम सेट कर देंगे, अपने हर ऑर्गन के साइकिल को सेट कर देंगे, BODY CLOCK को, तो हमारी बीमारी मिट जाएगी। ये तो आप देख रहे हो कि आप योगा कर रहे हो, आप प्राणायाम कर रहे हो, आप ध्यान कर रहे हो, आप वॉकिंग कर रहे हो, आप दवाइयाँ भी ले रहे हो, लेकिन उसके बावजूद हमारी बीमारी क्योर क्यों नहीं हो रही है? उसका रीजन यही है कि ये सिरकेडियन साइकिल को आपने बैलेंस नहीं किया। और सिरकेडियन साइकिल अगर बैलेंस नहीं होगा तो आपको सदा के लिए मुक्ति नहीं मिलेगी, आप DISEASE FREE लाइफ जी नहीं पाओगे, आप DRUG FREE लाइफ जी नहीं पाओगे, आप डॉक्टर फ्री लाइफ जी नहीं पाओगे। तो इसलिए disease free, drug free, doctor free life जीना है तो सिरकेडियन साइकिल को समझना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। तो देखिए चमत्कार होगा, मैजिक होगा। दोस्तों एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं मैं, क्या करना है देखिए, समझिए कि सुबह आठ बजे से या नौ बजे से या दस बजे से आप एक साइकिल बना लीजिए कि मैं आठ बजे के पहले कुछ नहीं खाऊंगा, जो कुछ भी खाऊंगा आठ बजे के बाद खाऊंगा, और रात को सूर्यास्त के बाद कुछ नहीं खाऊंगा, मैक्सिमम रात को आठ बजे के बाद कुछ नहीं खाऊंगा। तो ये अगर विंडो पीरियड आप बना लेते हो अपने खाने का, सोने का, जो भी है एक्टिविटी का, सुबह आठ से रात को आठ बजे, ट्वेल्व आवर्स का ये आपका विंडो पीरियड बना लीजिए कि इसी पीरियड में मुझे ब्रेकफास्ट करना है, इसी पीरियड में मुझे लंच लेना है, इसी पीरियड में मुझे डिनर लेना है। इस पीरियड के अलावा मुझे इसको डिस्टर्ब नहीं करना है। ऐसा नहीं करना कि जब मन में आया, जो मन में आया वो खा लिया, ये नहीं करना है। तो क्या करना है, ध्यान से सुनना, अभी इस बात को ध्यान से सुनना। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ शुगर वाले पेशेंट को। यहाँ बहुत सारे शुगर पेशेंट भी होंगे और दुनिया में शुगर पेशेंट तो बहुत ज़्यादा है, आठ करोड़ पेशेंट हमारे इंडिया में ही है, ठीक है, कैपिटल बन चुका है शुगर का। तो आइए मैं इसका एग्जाम्पल लेता हूँ। ये जो डायबिटीज़ की बीमारी है क्यों होती है? हमारे पेट में छाती के नीचे लेफ्ट साइड में एक ऑर्गन होता है जिसका नाम हमेशा लेते हैं हम लोगों ने, आज उसको भी थैंक यू बोला, पेंक्रियाज। शुक्राना शुक्राना, पेंक्रियाज का शुक्राना। ये पेंक्रियाज एक हार्मोन निकालता है जिसको बोलते हैं इंसुलिन, जिसको बोलते हैं इंसुलिन। ये इंसुलिन क्या काम करता है कि हम जो कुछ भी चावल दाल रोटी सब्जी खाना खाते हैं उसका जो ग्लूकोज है उसको डाइजेस्ट करता है और उस ग्लूकोज को सेल तक पहुंचाता है। सेल तक पहुंचाने का काम करता है ये इंसुलिन, राइट। तो अब जब पेंक्रियाज सबसे ज्यादा एक्टिव होगा, सक्रिय होगा, उस समय अगर आप भोजन करोगे तो हमारे भोजन का डाइजेशन अच्छे से होगा, ग्लूकोज का डाइजेशन अच्छे से होगा और वो ग्लूकोज हमारे सेल तक पहुंचेगा, न कि ब्लड में जाएगा, राइट। ये कब होगा? जब पेंक्रियाज एक्टिव होगा। तो पेंक्रियाज को एक्टिव होने का सबसे बढ़िया टाइम क्या है? सुबह का आठ बजे। कहते हैं कि सुबह आठ बजे हमारा पेंक्रियाज हाईएस्ट लेवल पे एक्टिव होता है, हाईएस्ट, सबसे ज्यादा एक्टिव होता है। और रात को आठ बजे हमारा पेंक्रियाज इनएक्टिव हो जाता है, सो जाता है। तो आप मुझे बताइए, जब हमारा ऑर्गन जाग रहा है उस समय उसे भोजन देना है कि जब हमारा ऑर्गन सो रहा है उस समय उसको भोजन दोगे?
क्या करोगे? जब जाग रहा है तब दोगे ना, और सो रहा है तब अगर भोजन ज्यादा दोगे तो क्या होगा भैया? पेंक्रियाज तो सो रहा है, इंसुलिन निकल ही नहीं रहा है, तो क्या होगा? खा लिया आपने भरपूर जम के, तो क्या होगा? ब्लड में ग्लूकोज तुरंत बढ़ जाएगा दोस्तों। क्यों? क्योंकि इंसुलिन भी सो रहा है, इंसुलिन कम निकलेगा उस समय, क्योंकि पेंक्रियाज सो रहा है, उसके सोने का टाइम है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ब्रेकफास्ट स्किप कर देते हैं। डायबिटीज के पेशेंट को मैंने देखा है ब्रेकफास्ट, और बाकी के लोग भी ब्रेकफास्ट पे ध्यान ही नहीं देते हैं, जबकि ब्रेकफास्ट जितना ज़्यादा करोगे उतना ज़्यादा हेल्दी रहोगे आप। इस समय ये भूल जाइए कि आप क्या खा रहे हो, जो भी ब्रेकफास्ट में खा रहे हो, पोहा, ढोकला, इडली फिडली, जो भी खा रहे हो खाइए, लेकिन सुबह सुबह खाइए, पेट भर के खाइए सुबह सुबह। कहते हैं सुबह का खाना राजकुमार की तरह, दोपहर का खाना राजा की तरह, और रात का खाना भिखारी की तरह खाना चाहिए दोस्तों, भिखारी की तरह। अब उल्टा अगर कर दोगे आप कि रात का खाना राजकुमार और राजा की तरह खाना शुरू कर दोगे तो बीमारियों को आमंत्रण आमंत्रण दे दिया आपने। आपका शुगर कभी कंट्रोल होगा ही नहीं, जिंदगी भर में कभी डायबिटीज खत्म होगा ही नहीं, आप disease free drug free life जी ही नहीं पाओगे। तो ये बात मोटे मोटे तौर पर समझ लीजिए कि अगर आपको डायबिटीज है तो ब्रेकफास्ट मैक्सिमम लीजिए, लंच मैक्सिमम लीजिए, लेकिन रात का खाना आठ बजे के पहले, और वो भी एकदम लाइट लेना है, भिखारी की तरह खाना है। ऐसा करके देखिए, तीन दिन में, चार दिन में, पांच दिन में आपका शुगर एकदम लेवल में आ जाएगा, दवाइयां बंद करने की नौबत आ जाएंगी दोस्तों, केवल इस टाइम को अगर आपने सेट कर दिया, राइट। भाई जरा अपने आप को म्यूट कर लीजिए अगर किसी ने खोला, क्योंकि आवाज आ रही है, किसी ने भी अगर किया है म्यूट कर दीजिए। हाँ, thank you, thank you, thank you. दूसरा, आपका जो ब्लड प्रेशर है, अभी देखिए हार्ट का मैं BODY CLOCK बता रहा हूं, अभी मैंने आपको पेंक्रियाज का BODY CLOCK बताया, अब हार्ट का BODY CLOCK। सुबह के 10 बजे के लगभग आपका ब्लड प्रेशर हाईएस्ट होता है, सवेरे के 10 बजे आपका ब्लड प्रेशर हाईएस्ट होता है, और रात के 10 बजे आपका ब्लड प्रेशर लो होता है। ये CIRCADIAN CYCLE है, राइट। अब अगर आप अपना बीपी चेक करो और ऐसा नजर आए कि सुबह 10 बजे आपका बीपी लो है और रात को 10 बजे आपका बीपी हाई हो रहा है, यानी CIRCADIAN CYCLE के उल्टा हो रहा है। बात समझ में आ रही है? अगर ऐसा रिकॉर्ड करो आप तीन दिन, चार दिन, पांच दिन बीपी चेक करके, सुबह 10 बजे का बीपी, रात को 10 बजे का बीपी, तो CIRCADIAN CYCLE के हिसाब से आपका बीपी सुबह 10 बजे हाईएस्ट होना चाहिए। हाईएस्ट मतलब 140 बाई 90, 130 बाई 80, इस तरह से होना चाहिए। और रात को 10 बजे का जो बीपी है वो लो होना चाहिए। लो का मतलब कम से कम 15 से 20 पॉइंट नीचे होना चाहिए, यानी 110 बाई 70, 120 बाई 80, इस तरह से होना चाहिए आपका बीपी, राइट। कम से कम 15 टू 20 परसेंट का फर्क होना चाहिए। अगर ये फर्क उल्टा हो जाए, यानी रात को 10 बजे आपका 140 90 हो जाए बीपी और सुबह का बीपी 110 70 रहे, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि सिरकेडियन साइकिल आपके हार्ट का बिगड़ा हुआ है और आपको फ्यूचर में हार्ट अटैक आने का चांस बहुत ज़्यादा है। देखो, बिना किसी टेस्ट के आपने पहचान लिया कि आपका हार्ट किस तरह काम कर रहा है, हार्ट अटैक आएगा कि नहीं आएगा, कब आएगा वो पता नहीं, लेकिन आएगा जरूर अगर आपने उसको हार्ट के BODY CLOCK को, CIRCADIAN CYCLE को मेंटेन नहीं किया तो, राइट। तो ये हो गया हार्ट। अब तीसरा एक उदाहरण मैं आपको और दूँगा किडनी का। किडनी का दोस्तों, जिसको भी डायबिटीज होता है, जिसको भी बीपी होता है, डायबिटीज और बीपी किडनी फेल होने का सबसे बड़ा कारण है। पेन किलर का निरंतर सेवन करना किडनी फेल होने का सबसे बड़ा कारण है, राइट। तो क्या करना है, आपकी किडनी बराबर फंक्शन कर रही है कि नहीं कर रही है? एक काम करो, दिन भर में सनराइज से सनसेट तक का यूरिन एक बॉटल में इकट्ठा कर लो। सनराइज से सनसेट तक का यूरिन एक बॉटल में रखो और दूसरे बॉटल में सनसेट से दूसरे दिन के सनराइज का यूरिन रख लो, यानी रात भर जितनी यूरिन करते उसको रख लो। अगर आपकी यूरिन रात के यूरिन से तीन गुना ज्यादा दिन की यूरिन है, अगर आपका यूरिन रात में जितना यूरिन करते हो उससे तीन गुना ज्यादा दिन में यूरिन हो रही है, तो ये नॉर्मल है, आपका किडनी फंक्शन बहुत बढ़िया कर रहा है, आपका CIRCADIAN CYCLE किडनी का एकदम सही है। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि रात को आप उठ उठ के पेशाब पे पेशाब किए जा रहे हो, खूब पेशाब हो रहा है और दिन में कम हो रहा है, इसका मतलब यह है कि आपकी किडनी फेल होने के कगार पे है या फेल हो भी चुकी है, अगर रात में आपको यूरिन के लिए उठना पड़ रहा है तो। तो CIRCADIAN CYCLE ऑफ किडनी अगर आप मेंटेन करोगे, अगर आप मेंटेन करोगे तो आप स्वस्थ रहोगे, किडनी को रिवर्स भी कर लोगे। कैसे करोगे ये चीजें मैं कल बताऊँगा। ये CIRCADIAN CYCLE को बैलेंस कैसे करोगे ये मैं कल बताऊँगा, बट आज CIRCADIAN CYCLE को समझ लो कि किडनी की बीमारी, लीवर की बीमारी, डायबिटीज की बीमारी, ब्लड प्रेशर की बीमारी, इंसोम्निया की बीमारी, डिप्रेशन की बीमारी, कैंसर की बीमारी, ये सारी की सारी बीमारियाँ क्यों नहीं खत्म हो रही हैं? क्योंकि हमारा BODY CLOCK डिस्टर्ब्ड है, अलाइनमेंट में नहीं है प्रकृति के। जैसे ही इसको प्रकृति के अलाइनमेंट में लाएँगे वैसे ही सब कुछ सही हो जाएगा। धीरे धीरे आप disease free, drug free life जीना शुरू कर दोगे, राइट। समझ में आया? इसीलिए कहते हैं कि प्रकृति हमारी दोस्त भी है, प्रकृति हमारी शत्रु भी है।
सर्केडियन rhythm के हिसाब से चलोगे तो मित्र बन जाएगी प्रकृति, और सर्केडियन हिसाब से नहीं चलोगे तो शत्रु बन जाएगी प्रकृति। तो आपके लिए बीमारी हो जाएगी, दुख हो जाएगा, दर्द हो जाएगा, पीड़ा हो जाएगा। तो यदि आप खुश रहना चाहते हो, आप स्वस्थ रहना चाहते हो, समग्र रूप से स्वस्थ रहना चाहते हो, तो सिरकेडियन साइकिल के हिसाब से ही करिए, यानी सनराइज से सनसेट, इसको बहुत अच्छे से यूज कीजिए, समय समय से यूज कीजिए। जब भोजन करना है तभी भोजन कीजिए, है ना, जब व्यायाम करना है तभी व्यायाम कीजिए, जब नींद लेना है तभी नींद लीजिए, राइट। जब ऐसा करोगे तो आपका सिरकेडियन साइकिल बैलेंस हो जाएगा। इसीलिए इसको कहते हैं डे नाइट साइकिल भी कहते हैं। मेलाटोनिन कॉर्टिसोल बैलेंस करने वाला साइकिल भी इसको कहते हैं, क्योंकि सोने के लिए मेलाटोनिन चाहिए, जागने के लिए कॉर्टिसोल चाहिए। अब सोने के समय आप स्क्रीन देखोगे तो क्या होगा, कॉर्टिसोल निकलेगा, नींद गायब, नींद डिस्टर्ब हो गई, हीलिंग खत्म हो गई, बीमारियाँ और बढ़ गई, सारा साइकिल बिगड़ गया। इसलिए दोस्तों आपसे दो ही निवेदन कर रहा हूं कि रात को सोने से दो घंटा पहले कोई स्क्रीन नहीं, सब कुछ बंद करके डाइनिंग टेबल पे रखो, बेडरूम में कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए। और दूसरा, आठ बजे मतलब सुबह का नाश्ता राजकुमार की तरह, दोपहर का भोजन राजा की तरह, और रात का खाना भिखारी की तरह खाना शुरू कर दो। देखिए कुछ ही दिनों में, ज्यादा दिन नहीं लगेगा, कुछ ही दिनों में, हफ्ते में, तीन दिन में, दस दिन में आपकी सब बीमारी ठीक हो जाएगी। और डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी जी का आपने अगर नाम सुना हो दोस्तों, तो जो तीन दिन में बोलते हैं किडनी की डिसीज नॉर्मल कर देंगे, बीपी ठीक कर देंगे, शुगर ठीक कर देंगे 72 आवर्स में, वो इसी के दम पे बोलते हैं, वो इसी के दम पे बोलते हैं। वो आपका सिरकेडियन साइकिल ही फिट कर देते हैं, दुरुस्त कर देते हैं, आपके बॉडी के हिसाब से आपको पूरा का पूरा डाइट चार्ट दे देते हैं, जो मैं भी आपको जरूर से देने वाला हूं। और आप तो समझदार हो यार, आप लोगों को ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये थोड़ा सा चेंज हम लोग कर देंगे ना, सब कुछ कर रहे हैं लेकिन थोड़ा सा ये चेंज अगर उसमें ऐड कर देंगे तो हमारे जीवन में, हमारे हेल्थ के सेक्टर में ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों। Thank you, thank you, thank you. सात पाँच बज चुके हैं और मैं दो मिनट में आप लोगों का बस शेयरिंग चाहूँगा और उसके बाद फिर कार्यक्रम समाप्त करेंगे। नमस्कार सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे आज के इस टॉपिक के ऊपर? हमारे खन्ना सर से ही बात करता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात कही है सर आपने। और डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी जी को मैं बहुत अच्छे से फॉलो करता हूँ और उनकी एडवाइजेस के ऊपर और ये पूरा का पूरा जो एक एक और बात उन्होंने कही है कि जो ईटिंग टाइम है आपका, यदि आप 14 आवर आपका वो रहते हैं बिना फूड के, तो आपके जो फूड डिपॉजिट है जो है वो जितने भी आपके हार्मफुल एलिमेंट हैं उनको वो खा जाता है और फिर आपके अंदर कोई बीमारी जो है वो पनप नहीं सकती, वो सेंसर सेल, कैंसर सेल तक को खा जाते हैं। तो बेसिकली आप सारी की सारी जो उनकी एक तरह से गाइडलाइन है वो अपने हैप्पी चैंपियंस मॉर्निंग के अंदर वन बाय वन उनको लेते ही रहते हैं, पर लेकिन this thing I felt is a very very important and very very effective also. तो इसमें शाम का खाना तो मैंने तो जब आपका डिटॉक्स कोर्स किया था उसके बाद से लगभग छूटा ही हुआ है। शाम को तो ये एक दिन बॉइल्ड वेजिटेबल लेता हूँ और बॉइल्ड वेजिटेबल को छानने के बाद में जो बचता है उसके अंदर थोड़ी वेजिटेबल छोड़ देता हूँ और नेक्स्ट डे जो है उसका सूप बन जाता है। तो एक दिन बॉइल्ड वेजिटेबल, एक दिन सूप, एक दिन बॉइल्ड वेजिटेबल, एक दिन सूप। शाम का जो है ये आ, मतलब बहुत ही ठीक रखता है। और ब्रेकफास्ट भी आपने सुधार ही दिया है और ब्रेकफास्ट भी मैं वही लेता हूँ। बेसिकली मुझे किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है और मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही छोटी और सिंपलेस्ट हैबिट्स हैं, यदि इसको हम फॉलो करते हैं तो एक रिमार्केबल ट्रांसफॉर्मेंट ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। तो मतलब जो जितनी भी बड़ी बात, जितनी भी महत्वपूर्ण बातें हैं बहुत ही सरल हैं, बहुत ही सरल हैं। इम्पोर्टेंट है कि उनको कंटिन्यूटी के अंदर जो है आप वो कर सकें। तो हम अच्छी बातें करते हैं, थोड़े दिन के लिए सुनते हैं, फिर उसके बाद में वापस वही ढार के पास तीन पात, तो वो यदि छूट जाएगा तो फिर आई थिंक कि जितना अपने पास में जो जीवन में समय शेष बचा है उसका हम अच्छे से अच्छा उपयोग कर पाएंगे। Thank you sir, thank you, thank you.
बिल्कुल सर, बिल्कुल। Thank you sir, thank you. और कोई कुछ कहना चाहेगा? एनी शेयरिंग?
हाँ सर, थोड़ा सा हम भी बोल जी।
हाँ बोलिए सर, बोलिए sir. Happy morning.
sir Doctor doctor Vishwanath Rai Chaudhary का हम भी फॉलो कर रहे हैं डाइट, और पिछले तीन चार महीने से तो डायबिटीज वेल अंडर कंट्रोल है। मतलब last H B one C five point four आया था और आप बिल्कुल सही बता रहे हैं।
Very good.
और ये बहुत ही अच्छा टॉपिक आपने कवर किया है, बट वो मोबाइल तो सबसे बड़ा उसमें ऑब्स्टेकल है।
हम्म।
वो जी नहीं मानता, मोबाइल देखते रहते हैं रात में, ये तो गलत बात है, ये तो सुधारना पड़ेगा। तो बहुत ही अच्छा टॉपिक कवर किया आपने, इसीलिए मैं अभी तक रुका हुआ हूँ, आपका सुन रहा हूँ। बहुत अच्छा लगा sir, thank you.
Thank you, thank you, thank you sir. Dinesh Chandra Bareilly sir, आपने अनम्यूट किया था, क्या बोलना चाह रहे हैं सर?
सर आज का जो टॉपिक है वो पूरी लाइफ स्टाइल को मेंटेन करने वाला टॉपिक है।
करेक्ट.
और उसमें उसमें जो आपने सब चीजें बताई, आज तो केवल बहुत कुछ कहने की बात नहीं है, ध्यान से सुनने की बात है। और ध्यान से सुनकर उसका पालन करना है, जैसा कि खन्ना सर ने कहा। और खास बात यह है उसमें, और विशेष बात यह हो गई कि हमारे श्रीवास्तव साहब ने सात बजे के बाद भी उसे सुना, इसलिए वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। सभी को शुक्रिया, धन्यवाद।
Thank you, thank you. Kamlesh दीदी कुछ कहेंगी? कमलेश दीदी, ये छोटा सा रूल फॉलो कर लीजिए दीदी, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर सब खत्म हो जाएगा। चलिए दोस्तों, कार्यक्रम का स- हाँ बोलिए दीदी।
सबको नमस्ते सर। जब से आपका प्रोग्राम जब से आपका प्रोग्राम हम लोगों ने सुना और वर्मा जी ने ज्वाइन किया, तब से हमारे घर में काफी कुछ आपके ही अनुसार फॉलो हो रहा है।
नमस्ते, हैप्पी मॉर्निंग।
सुबह मैं भले छोड़ दूं, भूल जाऊं, लेकिन वर्मा जी हमारे डेली फ्रूट का सेवन करते हैं और कभी-कभी तो वो नाश्ता नहीं करते हैं उसके बाद, लेकिन हम लोग कर लेते हैं। ये थोड़ी हमारी लोगों की वो है। और उसी तरह शाम को भी भोजन का भी है कि हल्का खाओ, कम खाओ, थोड़ा कम खाओ, ज्यादा ठीक है। थोड़ा हमसे ज्यादा बन जाता है तो भी उनको लगता है कि इतना क्यों बना देती हो, उसको फिर खत्म करने के चक्कर में रहती हो, थोड़ा कम खाओ, थोड़ा कम रखो। लेकिन अभी मैं भी सुधार हो गया है मुझमें भी, अभी हमारा सारा आपके ही हिसाब से फॉलो कर रहे हैं सब लोग पूरे घर में।
थैंक यू दीदी, थैंक यू। आप सबका दिन मंगलमय हो। आइए कार्यक्रम का समापन करते हैं एक सुंदर से गीत से, जो कि प्रकृति से जुड़ा हुआ ही गीत है। तो सुनते हैं और फिर उसके बाद आज का कार्यक्रम समाप्त करते हैं। जिस किसी का भी जन्मदिन है, विवाह दिन है, उनको जन्मदिन विवाह दिन की बहुत बहुत बधाइयाँ।